Hello and welcome to Gradeup Study. तो आज reasoning crash course के डे वन की क्लास में हम पढ़ेंगे number series. तो अगर हम बात करें number series की तो ये एक एग्जाम पर्सपेक्टिव से बड़ा ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है और इसके एक से दो क्वेश्चन जो है वो एग्जामिनेशन में हमें देखने को मिल ही जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं। तो number series में अगर हम बात करें टॉपिक सीरीज की, तो सीरीज को हम कहते हैं हिंदी में श्रृंखला, श्रृंखला, और साथ में हम इसे श्रेणी क्रम भी कहते हैं, श्रेणी क्रम। तो सीरीज को हम तीन टॉपिक्स में आगे कैटेगराइज करते हैं, number series, अल्फाबेट सीरीज और मिक्स सीरीज। Number series को हम आज पढ़ेंगे और अल्फाबेट सीरीज और मिक्स सीरीज को हम अपनी आने वाली क्लासेस में पढ़ेंगे। तो अगर हम बात करें number series की, तो इसके कोई सेट ऑफ रूल्स नहीं होते हैं, कोई फिक्स्ड रूल्स नहीं होते हैं। इसमें हम एग्जामिन में जैसे हमें क्वेश्चन दिए जाएंगे उसमें हम फाइंड आउट करेंगे, उसको स्टडी करेंगे और एक पैटर्न फाइंड आउट करने की कोशिश करेंगे और उसी पैटर्न के बेस पे हम जो भी एग्जामिनर ने पूछा होगा हमसे, अगर उसमें कोई मिसिंग टर्म या नेक्स्ट टर्म या रॉन्ग टर्म के बारे में पूछा गया होगा तो हम वो उसी पैटर्न के बेसिस पे हम फाइंड आउट करेंगे। चलिए चलते हैं अपने क्वेश्चंस की ओर और, देखते हैं किस टाइप के क्वेश्चन जो है हमें देखने को मिलते हैं। तो हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है find the next term in the series. तो हमारे पास सीरीज दी गई है यहाँ पे 17, 21, 25, 29 और आगे क्वेश्चन मार्क। तो सबसे बेसिक मेथड जो है वो हमारा होगा दो टर्म्स के बीच का डिफरेंस फाइंड आउट करना। जैसे यहाँ पे 17 और 21 के बीच में 4 का डिफरेंस है, 21 और 25 के बीच में भी 4 का डिफरेंस है, 25 और 29 के बीच में भी 4 का डिफरेंस है। तो यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा है कि सभी टर्म्स के बीच में 4-4 का डिफरेंस है। तो अगर इसी पैटर्न को कंटिन्यू किया जाए तो 29 के आगे भी 4 का ही अंतर होगा और 29 में अगर हम 4 प्लस कर दें तो हमारे पास आंसर आता है यहाँ पे 33, जो कि ऑप्शन बी है यहाँ पे। तो हमारा आंसर हो जाएगा 33। तो इसी तरीके से हम इन क्वेश्चंस को करते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन में क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है find the next term in the number series. तो एक number series दी गई है हमें 6, 11, इक्कीस, छत्तीस, छप्पन और आगे क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पे भी हम सबसे पहले अपनी बेसिक अप्रोच लगाते हैं, इन दोनों के बीच का अंतर पता करते हैं। तो छः और ग्यारह के बीच में पाँच का अंतर है, ग्यारह और इक्कीस के बीच में दस का अंतर है, इक्कीस और छत्तीस के बीच में हमारे पास पंद्रह का अंतर है, छत्तीस और छप्पन के बीच में हमारे पास बीस का अंतर है। तो यहाँ पे भी एक पैटर्न बन रहा है, पाँच, दस, पंद्रह, बीस, ये पाँच का टेबल चल रहा है यहाँ पे। तो इसके आगे क्या आना चाहिए, यहाँ पे क्या आ जाएगा पच्चीस। और अगर हम छप्पन में पच्चीस को प्लस कर दें तो छः और पाँच यहाँ पे हो जाएगा ग्यारह और साथ में आ जाएगा एट्टी वन। हमारा आंसर क्या हो जाएगा एट्टी वन, जो कि ऑप्शन सी में हमारे पास अवेलेबल है। तो इसका आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the next term in the number series. तो एक number series दी गई है टू थ्री फाइव एट थर्टीन और आगे है क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पे हम पहले इन दोनों की टर्म्स के बीच का अंतर पता करते हैं और दो और तीन के बीच में एक का अंतर है, तीन और पाँच के बीच में दो का अंतर है, पाँच और आठ के बीच में तीन का अंतर है और आठ और तेरह के बीच में है पाँच का अंतर। तो यहाँ पे हमारा जो पैटर्न है वो थोड़ा सा गलत हो गया है यहाँ पे, क्योंकि एक दो तीन के बाद तो यहाँ पे चार आना चाहिए था, तभी हम बोल सकते थे कि ये पैटर्न जो है वो सही है। तो यहाँ पे ये अप्रोच तो हमारी नहीं लग पाएगी, तो लगाते हैं कोई और मेथड। तो अगर हम देखें तो यहाँ पे अगर हम दो और तीन को प्लस कर दें तो हमारे पास आ जाता है पाँच, और अगर तीन और पाँच को प्लस कर दें तो हमारे पास आ जाता है आठ, और पाँच और आठ को प्लस करने पे हमारे पास आ जाता है तेरह, और यहाँ पे हमारे पास ये पैटर्न सही बन रहा है। तो आठ और तेरह को अगर हम प्लस कर दें तो हमारे पास आ जाएगा इक्कीस, जो कि हमारा आंसर हो जाएगा यहाँ पे। तो ऑप्शन डी जो है वो हमारा यहाँ पे राइट आंसर होगा, क्योंकि यहाँ पे पैटर्न जो है वो फॉलो कर रहा है पूरा, और पूरी सीरीज में पहली दो टर्म्स का जो सम है वो हमारी नेक्स्ट टर्म बन रही है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है find the next term in the number series. तो एक हमें number series दी गई है यहाँ पे पाँच आठ तीन छ एक चार और आगे क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं कि सबसे पहले ये इंक्रीज किया है, फिर डिक्रीज किया है, फिर से इंक्रीज किया है, फिर से डिक्रीज किया है, फिर से इंक्रीज किया है और फिर से अब क्या करेगा, डिक्रीज करेगा। तो इनके बीच का अंतर पता करते हैं। पाँच और आठ के बीच में है प्लस तीन का अंतर, और यहाँ पे ये क्या हो रहे हैं, दोनों टर्म्स में माइनस हो रहे हैं। तो अगर हम देखें तो आठ और तीन में आ जाएगा माइनस फाइव का अंतर, यहाँ पे माइनस हो रहे हैं। अगर नेक्स्ट टर्म देखें तो तीन और छः में प्लस तीन का अंतर, और छः और एक में यहाँ पे फिर से माइनस हो रहे हैं, माइनस फाइव हो रहा है यहाँ पे। तो यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा है, प्लस थ्री माइनस फाइव, फिर से प्लस थ्री, फिर माइनस फाइव। तो यहाँ पे भी क्या हो रहा है, यहाँ पे भी एक में अगर हम प्लस तीन करें तो हमारे पास चार मिलता है। तो यहाँ पे फिर से यहाँ पे प्लस थ्री हो रहा है, तो इसके बाद क्या होता है, यहाँ पे क्या होगा, माइनस फाइव होगा। तो अगर हम फोर माइनस फाइव कर दें तो हमारे पास क्या आंसर आएगा, यहाँ पे आएगा माइनस का वन, जो कि हमारा आंसर होगा। ऑप्शन ए में भी हमारे पास माइनस वन अवेलेबल है, तो इसका आंसर क्या होगा, माइनस वन, हमारा आंसर ए होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास इस बार डेसिमल की सीरीज है, चलो इसे भी सॉल्व करते हैं। तो हमारे पास सीरीज दी गई है zero point five, zero point five five, zero point six five, zero point eight और आगे क्वेश्चन मार्क है। तो यहाँ पे क्वेश्चन सॉल्व करने से पहले हम, ताकि हमें कंफ्यूजन ना हो, तो हर डेसिमल के बाद दो डिजिट रहे, इसलिए हम यहाँ पे ज़ीरो ऐड कर लेते हैं अपनी तरफ से, क्योंकि डेसिमल के बाद एंड में हम चाहे जितने उतने ज़ीरो हम लगा सकते हैं। तो यहाँ पे भी हम ज़ीरो लगा लेते हैं ताकि डेसिमल के बाद दो दो डिजिट हमारे पास रहें। तो इनका डिफरेंस फाइंड आउट करते हैं। तो 50 और 55 में होता है पाँच का डिफरेंस, और यहाँ पे है डेसिमल के बाद दो डिजिट्स हैं, तो यहाँ पे भी हम 0.05 इसको हम लिखेंगे।
इसी तरीके से नेक्स्ट पचपन और पैंसठ के बीच में होता है दस का डिफरेंस, तो यहाँ पे डेसिमल के हिसाब से दो डिजिट के बाद हम डेसिमल लगाएंगे तो यहाँ बन जाएगा ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो। नेक्स्ट अगर हम देखें तो पैंसठ और अस्सी के बीच में पंद्रह का डिफरेंस है, तो यहाँ पे हम कर देंगे इसको ज़ीरो पॉइंट पंद्रह। तो यहाँ पे पैटर्न बन रहा है पाँच, दस, पंद्रह और इसके बाद क्या आएगा, यहाँ पे क्या आ जाएगा, बीस आ जाएगा। तो ज़ीरो पॉइंट टू ज़ीरो अगर हम यहाँ पे ऐड करते हैं ज़ीरो पॉइंट एट ज़ीरो में, तो अस्सी और बीस कितने हो जाएंगे, यहाँ पे सौ हो जाएंगे। और दो डिजिट के बाद डेसिमल है तो यहाँ पे भी दो डिजिट पे हम डेसिमल लगाएंगे, तो ये बन जाएगा हमारा वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, यानी कि वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो को हम वन भी कहते हैं। तो ऑप्शन ये जो हमारा पास बी ऑप्शन है ये हमारा सही आंसर होगा। यहाँ पे यहाँ पे कंफ्यूजन के लिए हमें देखिए यहाँ पे सिमिलर एक ऑप्शन सी भी दिया गया है जो ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो ज़ीरो, लेकिन ये गलत होगा। ऑप्शन ए जो है वन पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो यानी वन जो है वो हमारा सही आंसर होगा। तो इसी तरीके से हम इन क्वेश्चन को करेंगे डेसिमल्स के। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the next term in the number series. तो हमें एक number series दी गई है यहाँ पे forty eight, twenty four, ninety six, forty eight, one ninety two और आगे क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं यहाँ पे पहले क्या हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है, फिर इंक्रीज हो रहा है, यहाँ पे फिर से डिक्रीज हो रहा है, यहाँ पे फिर इंक्रीज हो रहा है और यहाँ पे फिर से क्या होगा, डिक्रीज होगा पैटर्न के हिसाब से अगर हम देखें तो। तो और यहाँ पे अड़तालीस यहाँ पर भी है और अड़तालीस यहाँ पर भी है। तो देखने से तो ऐसा लग रहा है जैसे कि ये एक इंटरलिंक्ड सीरीज है। तो इंटरलिंक्ड सीरीज होती है जिसमें दो सीरीज को मिक्स करके एक सिंगल सीरीज बना के दी गई होती है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो अड़तालीस को अगर हम टू से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास बनता है छियानवे, एट टू जो सिक्सटीन और फोर टू जो एट और वन नाइन, नाइन्टी सिक्स। और यहीं से अगर हम देखें छियानवे को अगर हम टू से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास बनता है 192, सिक्स टू जा ट्वेल्व और नाइन टू जा एटीन और वन नाइनटीन। तो यहाँ पे इस तरीके से ये बन पा रहा है। और दूसरी सीरीज जो है वो हमारे यहाँ पे देखिए 24 को अगर हम 2 से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास बनता है 48। तो यहाँ पे भी सीरीज बन रही है। अच्छा, अब इसी तरीके से अगर हम यहाँ से 48 को अगर हम 2 से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास बन जाएगा 48 टू जा 96। तो यहाँ पे क्या आना चाहिए फिर 96 जो है वो हमारा यहाँ पे सही आंसर होना चाहिए। जो ऑप्शन सी जो है वो हमारा यहाँ पे सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the next term in the number series. तो हमें number series दी गई है यहाँ पे 1 4 10 22 46 और आगे क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पे भी हम सबसे पहले अपनी बेसिक अप्रोच जो है, जो बेसिक मेथड है, दोनों के बीच का अंतर फाइंड आउट करेंगे। तो 1 और 4 में है 3 का अंतर, 4 और 10 में 6 का अंतर है, 10 और 22 में है 12 का अंतर, और 22 और 46 में है यहाँ पे हमारे पास 4 और 2 24 का अंतर। तो यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा है, हम देख सकते हैं कि 3 को अगर हम 2 से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास 6 आता है, और 6 को अगर हम 2 से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास 12 आता है, 12 को अगर हम 2 से मल्टीप्लाई करें तो हमारे पास 24 आता है। तो अगर हम इसी पैटर्न को कंटिन्यू करें तो यहाँ पे 24 को अगर हम 2 से मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा यहाँ पे 48। तो अगर हम नेक्स्ट टर्म को फाइंड आउट करने के लिए हम क्या करेंगे, इन दोनों को प्लस करेंगे, और 46 में अगर हम 48 को प्लस करते हैं तो हमारे पास आ जाएगा 8 और 6 14, और यहाँ पे आ जाएगा 94 जो है वो हमारा सही आंसर होगा। यहाँ पे ऑप्शन सी जो हमारे पास अवेलेबल है 94, वही हमारा आंसर होगा यहाँ पे। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the missing term in the number series. तो यहाँ पे इस बार हमें मिसिंग टर्म फाइंड आउट करने के लिए कहा गया है। तो हमारे पास सीरीज है 34 7 44 8 58, आगे आ गया क्वेश्चन मार्क, 68 और फोर्टीन। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो सीरीज सात में अगर हम एक प्लस करें तो आठ बनता है, और अगर यहाँ पे हम यहाँ पे एक और प्लस करें तो यहाँ नौ हो जाएगा, लेकिन फिर हमें यहाँ पे प्लस वन जो है यहाँ पे दस चाहिए, लेकिन नहीं है। अगर हम देखें तो प्लस वन की जगह हम प्लस टू कर दें तो यहाँ पे हो जाएगा दस, और फिर यहाँ पे प्लस थ्री करें तो भी हमारे पास यहाँ पे हमें थर्टीन चाहिए, यहाँ पे फोर्टीन आ रहा है, तो हमारी ये अप्रोच तो यहाँ पे नहीं बन पाएगी। तो और क्या हम कर सकते हैं यहाँ पे देखते हैं। तो यहाँ पे एक और देखिए अप्रोच क्या है, फोर प्लस फोर को अगर हम करें तो हमारे पास एट आता है। इसी तरीके से अगर हम यहाँ पे थ्री प्लस फोर को करें तो हमारे पास सेवन आता है, और अगर हम यहाँ पे सिक्स और एट को करें ऐड तो हमारे पास आता है फोर्टीन। तो ये हमारा पैटर्न एक बन रहा है यहाँ पे। तो अगर हम इसी तरीके से देखें फाइव और एट को अगर हम प्लस करें तो हमारे पास यहाँ पे क्या बन जाएगा, तेरह बन जाएगा, और ऑप्शन बी में हमारे पास अवेलेबल भी है तेरह, तो यही हमारा आंसर होना चाहिए। तो जैसे हम देख सकते हैं इसमें ज़रूरी नहीं है कि हमारी हर बार वो एडिशन वाली अप्रोच ही जो है वो लग जाए, तो अगर वो अप्रोच नहीं लगती है तो कोई और मेथड हम ट्राई करते हैं। और ज़रूरी ये भी नहीं है कि हर बार जो है हम फर्स्ट टर्म और सेकंड टर्म के बीच से ही हम जो है हमारा अपना पैटर्न बनाना शुरू करें। जो हमारे पास सामने अवेलेबल हो है, हो रहा है, जो हमें दिख रहा है यहाँ पे, हम वहीं से इसका पैटर्न बनाना शुरू करेंगे और उसी के हिसाब से हम फिर फर्स्ट टर्म पे अप्लाई करेंगे वही, और बाकी टर्म्स पे भी अप्लाई करेंगे। तो इसी तरीके से हम यहाँ पे क्वेश्चन निकालते हैं। इसका ज़रूरी नहीं है, यहाँ पे कोई फिक्स्ड रूल्स नहीं है, जिस जैसे भी हम चाहें बस पैटर्न बनाना है और उसी को हमने आगे फॉलो करना है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है find the next term in the number series. तो यहाँ पे हमें number series दी गई है, यहाँ पे 225, 289, 338, 374, 399 और आगे क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पे बड़े टर्म्स के बीच में जो है अभी हम डिफरेंस फाइंड आउट करते हैं क्या क्या आता है, देखते हैं। तो अगर हम 225 और दो सौ उन्यानवे के बीच में देखें तो यहाँ पे आ जाएगा अपना फोर और बाईस और छः अट्ठाईस, तो यहाँ पे बन रहा है सिक्सटी फोर। और आगे देखते हैं दोनों के बीच का डिफरेंस टू एट्टी नाइन और थ्री थर्टी एट के बीच में, तो यहाँ पे आ जाएगा नौ और नौ अट्ठारह और अट्ठाईस और चार बत्तीस, तो यहाँ पे आ जाएगा फोर्टी नाइन का डिफरेंस। नेक्स्ट देखते हैं थ्री थर्टी एट और थ्री सेवेंटी फोर के बीच में, तो यहाँ पे हो जाएगा आठ और छः चौदह और साथ में thirty three, thirty four, thirty five, thirty six, यहाँ पे थर्टी सिक्स आ जाएगा। और तो यहाँ पे एक पैटर्न तो बन रहा है, ये एट का स्क्वायर होता है, ये सेवन का स्क्वायर होता है, ये सिक्स का स्क्वायर होता है। तो यहाँ पे डिक्रीजिंग ऑर्डर में नंबर्स के स्क्वायर जो है वो यहाँ पे डिफरेंस है दो टर्म्स के बीच में। अगली टर्म के देखते हैं, तो यहाँ पे 374 और 399 के बीच में डिफरेंस, तो 4 और यहाँ पे हो जाएगा 5 और 37, 38, 39, 25 यहाँ पे डिफरेंस होगा और यहाँ पे होता है जो 5 का स्क्वायर। तो अगर हम इसी पैटर्न को कंटिन्यू करें तो यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे ऑब्वियसली 4 का स्क्वायर आएगा जो होता है 16। तो अगर हम 16 प्लस करते हैं 399 में तो हमारे पास आंसर आएगा 415। तो हमारा ऑप्शन डी जो है ये अवेलेबल है हमारा 415, तो यही हमारा यहाँ पे आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the next term in the number series 9, 27, 31, 155, 161, 1127 और आगे क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ अगर हम देखें तो सामने हमें दिख रहा है कि नाइन थ्री जो ट्वेंटी सेवन होते हैं और ट्वेंटी सेवन और थर्टी वन में फोर का डिफरेंस है। इसके अलावा यहाँ पे वन फिफ्टी फाइव और वन सिक्सटी वन में सिक्स का डिफरेंस है। तो यहाँ अगर हम पैटर्न, पॉसिबल पैटर्न की बात करें तो यहाँ थ्री फोर, तो यहाँ पे फाइव आना चाहिए, थ्री फोर फाइव सिक्स इस टाइप से पैटर्न बनना चाहिए। तो अगर हम देखें तो मल्टीप्लाई करके फाइव वन जब फाइव और फाइव थ्री जब फिफ्टीन, बिल्कुल यहाँ पे पैटर्न बनता है। मल्टीप्लाई प्लस मल्टीप्लाई प्लस और थ्री फोर फाइव सिक्स। तो अगर इसी पैटर्न को कंटिन्यू करें तो यहाँ पे सेवन होना चाहिए और मल्टीप्लाई प्लस मल्टीप्लाई प्लस तो फिर से मल्टीप्लाई होना चाहिए।
तो सेवन वन जा सेवन, सेवन सिक्स जा फोर्टी टू का टू और फोर, और सेवन वन जा सेवन और फोर इलेवन। बिल्कुल यहाँ पे सही पैटर्न बैठ रहा है हमारा। तो अगर इसी पैटर्न को आगे कंटिन्यू करते हैं तो सेवन के बाद क्या आएगा, यहाँ पे ऑब्वियसली एट आएगा और multiply plus multiply plus multiply, तो फिर से यहाँ पे क्या आएगा, प्लस आएगा। तो 1127 में अगर हम 8 को प्लस करते हैं तो हमारे पास क्या आएगा, यहाँ पे 1135 आएगा। तो ऑप्शन बी जो है ये हमारा यहाँ पे राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the wrong term in the number series. तो इस बार हमें सीरीज पूरी दी गई है, लेकिन इसमें कोई एक टर्म ऐसी है जो रॉन्ग है, जो पैटर्न को फॉलो नहीं कर रही है। हम उसको हम फाइंड आउट करेंगे, देखते हैं। तो क्या टर्म है, सीरीज है हमारे पास four, seven, eleven, fifteen, twenty two और ट्वेंटी नाइन। तो देखते हैं डिफरेंस, सबसे पहले डिफरेंस अप्रोच लगाते हैं। तो फोर और सेवन के बीच में है प्लस थ्री का डिफरेंस, सेवन और इलेवन के बीच में है प्लस फोर का डिफरेंस, इलेवन और फिफ्टीन के बीच में भी है प्लस फोर का डिफरेंस, फिफ्टीन और ट्वेंटी टू के बीच में है प्लस सेवन का डिफरेंस, ट्वेंटी टू और ट्वेंटी नाइन के बीच में भी है प्लस सेवन का डिफरेंस। तो यहाँ पे पैटर्न जो है हमारा थोड़ा सही नहीं बैठ रहा है, क्योंकि दो बार प्लस फोर है, दो बार प्लस सेवन है, तो थ्री भी दो बार आना चाहिए था, तो ये तो एक बार है। तो अगर यहाँ पे प्लस थ्री फोर और आगे फाइव हो तो यहाँ पे हो जाएगा सिक्सटीन, और अगर यहाँ पे सिक्सटीन माना जाए तो आगे प्लस सिक्स जो है वो हमारा हो जाएगा ट्वेंटी टू। तो यहाँ पे पैटर्न बिल्कुल सही बैठेगा, थ्री फोर फाइव सिक्स और सेवन। तो अगर इसके हिसाब से हम देखें पैटर्न के हिसाब से तो हमारी रॉन्ग टर्म बनती है फिफ्टीन। फिफ्टीन की जगह अगर सिक्सटीन होता तो ये पैटर्न ऐसा बैठता। तो यहाँ पे ऑप्शन ए जो है वो हमारा राइट आंसर होगा, यानी रॉन्ग टर्म है फिफ्टीन। तो इस तरीके से हम रॉन्ग टर्म वाले क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the wrong term in the number series. एक और रॉन्ग टर्म फाइंड आउट करनी है। तो यहाँ पे हमारे पास सीरीज है two five ten twenty three forty seven. तो आइए देखते हैं कैसे करते हैं। तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं टू और फाइव के बीच में प्लस थ्री का डिफरेंस है, यहाँ पे प्लस फाइव का डिफरेंस है और यहाँ पे है प्लस थर्टीन का डिफरेंस। तो ये तो कोई सीरीज नहीं बन रही है थ्री फाइव थर्टीन, तो कोई और अप्रोच यूज करते हैं।
और हम क्या कर सकते हैं यहाँ पे यहाँ पे देखिए, अगर हम देखें 23 और 47 में तो 23 का डबल होता है 46 और एक ज़्यादा है 47 यानी हम देखें तो हम इसको बोल सकते हैं कि 22 23 इंटू टू प्लस वन यहाँ पे बन रहा है। और यही अगर हम पैटर्न देखें तो यहाँ पे भी बन रहा है इंटू टू हो जाएगा फोर और प्लस वन हो जाएगा फाइव। लेकिन यहाँ पे क्या बन रहा है इंटू टू ही रह रहा है। और अगर हम प्लस वन करते हैं तो ये बन जा रहा है इलेवन। तो देखते हैं इसको इलेवन पुट करके, अगर फाइव, अगर टेन की जगह इलेवन होता है तो इलेवन अगर हम देखें तो इंटू टू ट्वेंटी टू हो जाएगा और प्लस वन करें तो ट्वेंटी थ्री हो जाएगा। तो ये पूरा पैटर्न हमारा बिल्कुल सही बैठेगा। अगर टेन की जगह पे क्या हो जाएगा, इलेवन हो जाएगा। तो यहाँ पे हमारा आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी, यानी टेन जो है वो रॉन्ग टर्म है, इसकी जगह पर इलेवन होना चाहिए था। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the wrong term in the number series. तो यहाँ पे एक और number series दी गई है, four five fourteen thirty nine one zero three one sixty nine और टू हंड्रेड नाइन्टी। तो देखते हैं यहाँ पे क्या कर सकते हैं। सबसे पहले तो अंतर पता करते हैं दोनों का। तो चार और पाँच के बीच में है एक का अंतर, और यहाँ पे है नौ का अंतर, और यहाँ पे आ रहा है चार और पाँच नौ, और यहाँ पे पच्चीस का अंतर। तो यहाँ पे एक पैटर्न तो बनता दिख रहा है, वन का स्क्वायर, ये है थ्री का स्क्वायर, ये है फाइव का स्क्वायर, वन का स्क्वायर भी वन ही होता है। तो ये ऑड नंबर्स का स्क्वायर जो है ये बन रहा है यहाँ पे। तो अगर देखें तो वन थ्री फाइव और इसके बाद क्या आ जाएगा, यहाँ पे सेवन आ जाएगा, और सेवन का स्क्वायर हम करें तो यहाँ क्या हो जाएगा, फोर्टी नाइन। तो अगर हम देखें तो थर्टी नाइन नाइन और नाइन हो जाएगा यहाँ पे एटीन, और यहाँ पे आ जाएगा थ्री और फोर और फोर एट हो जाएगा। तो यहाँ पे तो अगर हम देखें तो वन ज़ीरो थ्री हमारा रॉन्ग बन रहा है टर्म, अगर हम इस अब तक के पैटर्न के हिसाब से देखें। आगे भी टेस्ट करके देखते हैं इसको, क्या ये सही बन रहा है या नहीं। तो सेवन के स्क्वायर के बाद होना चाहिए हमारे पास नाइन का स्क्वायर, ऑड नंबर्स का स्क्वायर है तो, तो नाइन का स्क्वायर हो जाएगा यहाँ पे एट्टी वन, और एट और वन नाइन और एट और एट सिक्सटीन, वन सिक्सटी नाइन बिल्कुल सही बैठ रहा है यहाँ पे एटी एट के साथ। तो एटी एट के साथ यहाँ पे आ रहा है वन सिक्सटी नाइन, और नाइन के स्क्वायर के बाद आएगा इलेवन का स्क्वायर ऑड नंबर्स में, और इलेवन का स्क्वायर होता है वन हंड्रेड ट्वेंटी वन। तो अगर हम इन दोनों को ऐड करें तो नौ और एक दस, और यहाँ पे भी छः और दो आठ और एक नौ, जी बिल्कुल बन रहा है दो सौ नब्बे।
तो ये पैटर्न तभी फॉलो होगा अगर यहाँ पे 103 के स्थान पर क्या हो जाएगा, 88 आ जाए। तो हमारा 103 जो है वो एक रॉन्ग टर्म मानी जाएगी और ऑप्शन डी जो है वो हमारा राइट आंसर होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है find the missing term in the number series. तो हमें number series दी गई है और इसमें एक मिसिंग टर्म फाइंड आउट करनी है हमने यहाँ पे। देखते हैं number series है 2 3 3 5 10 13, आगे क्वेश्चन मार्क है, 43, 172 और 177। काफी लंबी number series है। तो देखते हैं सबसे पहले क्या अप्रोच लगा सकते हैं यहाँ पे। जो विजिबल है सबसे पहले उसको सॉल्व करते हैं। तो 2 और 3 के बीच में है प्लस वन का डिफरेंस, 3 और 5 के बीच में है प्लस टू का डिफरेंस, 10 और 13 के बीच में है प्लस थ्री का डिफरेंस, और यहाँ पे 172 और 177 के बीच में है प्लस फाइव का डिफरेंस। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं एक पैटर्न बन रहा है 1 2 3, तो इन दोनों के बीच में होना चाहिए 4 का डिफरेंस और इस तरीके से 5 का डिफरेंस। तो अगर हम देखें तो एक और पैटर्न यहाँ पे बन रहा है, 3 मल्टीप्लाई बाय 1 3 होता है, 5 2 जा 10 होता है। तो अगर हम यहाँ पे देखें तो यहाँ पे होना चाहिए 3 जा और यहाँ पे होना चाहिए मल्टीप्लाई बाय 4। तो देखते हैं 4 3 जा 12, 2 और यहाँ पे 4 4 जा 16 और 1 17। तो यहाँ बिल्कुल सही 172 बन रहा है, ये पैटर्न भी फॉलो हो रहा है। तो हम देखें तो 13 3 जा हो जाएगा 39 और 39 में अगर हम 4 ऐड करते हैं तो बन जाता है 43। तो ये हमारा पैटर्न बिल्कुल फॉलो कर रहे हैं दोनों, और यहाँ पे अगर आंसर होना चाहिए 39, यानी ऑप्शन सी जो है वो हमारा राइट आंसर होगा यहाँ पे। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है find the next term in the number series. तो हमें एक number series दी गई है यहाँ पे 80 40 40 60 120 300 और आगे क्वेश्चन मार्क। तो यहाँ पे ये पहले डिक्रीज किया है और उसके बाद सेम रहा है, फिर इंक्रीज किया है और इंक्रीज किया है और फिर से इंक्रीज किया है। तो यहाँ पे हम देख पा रहे हैं यहाँ 40 और 40 एक साथ आए हैं और दो बार रिपीट हुए हैं। तो जब भी ऐसा आता है चांस तो यहाँ पे चांसेस होते हैं इस पैटर्न में कि मल्टीप्लाई बाय 1 ही हो रहा है।
तो देखते हैं। अच्छा, और यहाँ पे क्या आ रहा है, यहाँ पे 60 और 120। सबसे पहले जो विजिबल पैटर्न हमें दिख रहा है दूर से ही बिना किसी कैलकुलेशन के, उसी को सॉल्व करने की कोशिश करेंगे। तो मल्टीप्लाई बाय टू हो रहा है यहाँ पे। और क्या है यहाँ पे, अच्छा 80 और 40, ये इसका आधा हो रहा है, 80 से 40 हो रहा है यानी आधा हो जा रहा है। तो आधा कब होगा, जब यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन होगी 0.5 की। 0.5 जो है वो उसको आधा कहा जाता है, मतलब आधा डिनोट 0.5 होता है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो 0.5, 1 और मल्टीप्लिकेशन की सीरीज बन रही है पूरी पैटर्न। तो यहाँ 40 और 60 का हम देखें तो यहाँ पे हो जा रहा है 40 का हाफ यानी 20 का यहाँ पे इंक्रीमेंट लग रहा है, और इसको हम बोल सकते हैं कि ये मल्टीप्लाई हो रहा है, डेढ़ गुना बन रहा है, 40 का डेढ़ गुना 60 होगा। तो यहाँ पे एक पैटर्न बन रहा है, जीरो पॉइंट फाइव से जो है इंक्रीज करता जा रहा है मल्टीपल, 0.5, 1, 1.5, 2 और यहाँ पे कितना हो जाएगा 2.5, ढाई गुना। और ढाई गुना जो है अगर हम देखें तो 120 का डबल जो है दो गुना वो हो जाएगा हमारा 240, और ये आधा 0.5 जो है वो हो जाएगा हमारा इसका आधा 60, तो और ये 300 बन जा रहा है, बिल्कुल जी बिल्कुल बन रहा है। तो ये पैटर्न फॉलो कर रहा है यहाँ पे भी। तो अगर इसी तरीके पैटर्न को हम कंटिन्यू करें यहाँ पे इसी तरीके से हम देखें तो 300 से अगर हम देखें तो 0.5, 1, डेढ़, दो, ढाई और यहाँ पे कितना आ जाएगा 3, तो 3 का मल्टीपल होगा तो 3 3 जो यहाँ पे होता है 9 और 0 और 0 ये हो जाएगा 900। ऑप्शन ए जो है वो हमारा यहाँ पे राइट आंसर होगा 900। तो देखिए यहाँ पे मल्टीपल ज़रूरी नहीं है, यहाँ पे डेसिमल के मल्टीपल्स भी आ सकते हैं पैटर्न में, तो पैटर्न किसी भी तरीके का हो सकता है। तो आज के लिए बस इतना ही। हम अपनी आने वाली क्लासेस में पढ़ेंगे अल्फ़ाबेटिकल सीरीज और साथ में मिक्स सीरीज, और भी बहुत कुछ सीखेंगे। तो आप तब तक के लिए गुड बाय और जय हिंद, जय हिमाचल।